ऋषभ पंत की सीजन गैर मौजूदगी में David Warner as a captain अभी तक तो ज़्यादा कारगर साबित नहीं रहे, लेकिन as a batsman David Warner के बल्ले से खूब रन आते नजर आए हैं इस सीजन। छक्के नहीं आए, चौकों की बरसात कर रखी है डेविड वार्नर ने, धीमी गति से रन बना रहे हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि अपनी टीम के लिए सिर्फ एकमात्र ऐसे बल्लेबाज जो रन बना रहे हैं, बाकी कोई और बल्लेबाज सिवाय Axar Patel के इनका साथ देता नजर नहीं आ रहा है बल्ले से। गेंदबाज के तौर पर Kuldeep Yadav हो गए और तमाम गेंदबाज जिसमें Mukesh Kumar जैसे खिलाड़ी सब कहीं ना कहीं गेंदबाज के तौर पर काम तो आ रहे हैं, लेकिन जब बल्ले से बात आती है तो पूरी तरीके से फ्लॉप रहते हैं। केकेआर के खिलाफ मुकाबले में भी देख लीजिए, एक सौ सत्ताईस जितना छोटा टारगेट था जिसमें ऑल आउट हुई थी केकेआर सिर्फ एक सौ सत्ताईस रन पर, लेकिन दिल्ली कैपिटल चेस करते करते आखिरी ओवर तक मैच ले गई थी, वो भी तब जब डेविड वार्नर ने सत्तावन रन की पारी इकतालीस गेंद में खेल दी थी शुरुआत में, और जब पहले विकेट गिरी थी तो अड़तीस रन पर और दूसरी विकेट बासठ रन पर। उस बासठ रन के बाद जिस तरीके से विकेटों का सिलसिला शुरू हुआ वो चौंकाने वाला था। तो अच्छी बात यह कि David Warner as a batsman बहुत कारगर है। जब भी कोई अगर टीम इन्हें खरीदे या खरीदने के बारे में आगे सोचे तो एज अ बैट्समैन प्रॉपर ये अपने दाम मतलब पैसा वसूल खिलाड़ी है, क्योंकि भले ही चौके छक्के कम लगाए, चौका लगाते हैं, रन बनाते हैं, अच्छी बात यह है, लेकिन रन भी उसी लिहाज से बनाते हैं कि सामने विकेट गिर रही है कि नहीं, सामने अगर विकेट गिर रही है तो कितनी ज़्यादा गिर चुकी है, तो उस हिसाब से फिर बल्लेबाजी करनी पड़ती है, फिर हाथ खोल कर नहीं, हाथ बांध कर मजबूरन सिंगल डबल से बात करनी पड़ती है ताकि खुद की विकेट ना गिरे। तो केकेआर के मुकाबले में हुआ यो, डेविड वार्नर ने सत्तावन रन की पारी खेली इकतालीस गेंद में, लेकिन सिर्फ एक सौ सत्ताईस केकेआर ने बनाया था पहले बल्लेबाजी करते हुए, जिसमें जेसन रॉय के उनतालीस गेंद में तिरालीस रन थे, पांच चौके एक छक्के, पहली बार केकेआर की तरफ से खेल रहे थे। और दूसरी तरफ रसल इकतीस गेंद में अड़तीस रन बनाए, चार छक्के एक चौके के साथ, और आखिरी ओवर में इन्होंने Mukesh Kumar के तीन छक्के लगातार मारे थे, तो वो सभी के लिए चौंकाने वाला था। लेकिन इसके बाद जब दिल्ली कैपिटल्स की टीम की बारी आई चेस करने की, सिर्फ एक सौ अट्ठाईस रन, सिर्फ एक सौ अट्ठाईस रन, लेकिन हुआ यूं कि डेविड वार्नर पृथ्वी शॉ ने शुरुआत करी, ग्यारह गेंद में तेरह रन बनाकर पहले पृथ्वी शॉ आउट हुए, फिर Mitchell Marsh आउट होगा दो रन बनाकर, फिर Philip Salt पांच रन बनाकर आउट हुए, Manish Pandey ने तेईस गेंद खेली लेकिन सिर्फ इक्कीस रन बनाया, Axar Patel ने बाईस गेंद में उन्नीस रन बनाकर लास्ट में मैच तो जिताया, लेकिन इतनी धीमी से बारिश हुई थी, मानते हैं मैच थोड़ा यहाँ पर फंस गया था बारिश में, मैदान थोड़ा आउटफील्ड भी अलग रवैये की हो गई थी, लेकिन डेविड वार्नर ने अपने पूरे होशोहवास में रहकर बल्लेबाजी करी। अच्छी बात थी कि आज इनका स्ट्राइक रेट एक सौ उनतालीस था, वरना अभी तक तो एक सौ बीस के नीचे ही स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करी। चक्रवर्ती ने जब इनका विकेट लिया तब टीम का स्कोर देखा जाए तो हो चुका था तिरानवे रन चौदहवें ओवर की पहली गेंद तक, यानी कि बचे सात ओवर में टीम को सिर्फ सिर्फ यहाँ पर देखा जाए तो करीब पैंतीस रन बनाने थे, यानी तीस देखा जाए तो बहुत सारी गेंदें पड़ी थी, चालीस बयालीस गेंद में सिर्फ पैंतीस रन, फिर जाकर आखिरी ओवर तक मुकाबला लाया। वो तो आखिरी ओवर में किसी तरीके से KKR मुकाबला कहीं ना कहीं गवाती नजर आई, नो बॉल हुआ, बहुत कुछ रोमांच था, लेकिन फिर यहाँ पर डेविड वार्नर के बनाए गए ये सत्तावन रन दिल्ली कैपिटल्स के बहुत काम आए। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से अगर देखा जाए तो ऑरेंज कैप की लिस्ट में यहाँ पर एकमात्र बल्लेबाज डेविड वार्नर नजर आ रहे हैं, जिन्होंने इस सीजन छह मैचों में दो सौ पिचासी रन बनाए हैं, सैंतालीस का एवरेज है, पैंसठ इनका हाईएस्ट स्कोर, एक सौ बीस का स्ट्राइक रेट। सबसे खास बात, उस पूरी लिस्ट में छक्का एक भी नहीं मारा इन्होंने। बयालीस चौके मार चुका है खिलाड़ी, चार अर्धशतक आ चुके हैं, छक्का एक भी नहीं मारा है। तो ये साफ जताता है कि कितना सोच समझ कर बल्ले से रन बना रहे हैं, बहुत खतरा नहीं ले रहे हैं एक तरीके से समझ लीजिए। आज के मुकाबले में भी देख लीजिए, बासठ रन पर दूसरा विकेट आया, उसके बाद धड़ल्ले से तीन और विकेट गिर गए। तो ये सब डिसीजन चौंकाने वाले हैं, लेकिन David Warner as a batsman बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि David Warner as a batsman इस सीजन ऑरेंज कैप हासिल कर पाएंगे नहीं? अपने राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। दिल्ली को मिली पहली जीत चार विकेट से। बहुत बहुत धन्यवाद।